सातियों नमस्कार मैं हूँ एड़गट सोग चोदरी आज हम बात क्यों करेंगे भाई फलाइट से रिलेटेड 21 मही को कितनी कंट्रियों से कितनी फलाइट आने वाली है इंडिया में कौन से कौन से स्टेट पे पहुंचेगी इस पे हम डिटेल से बात करेंगे 21, 22, 23 जितनी भी फलाइट है सब वीडियो के मादने से शेयर करूंगा तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओंद करके रखें साथ में अगर आप पेस्पूक पेस्पूक पेस को लाइक करके रखें ताकि वीडियो जैसे डालो नोटिपिकिसन आपके पास पहुंचे तो चलिए अपन शुरुआत करते हैं साथियों 21 मही के फ्लाइट से लेलेट तो बता दूं साथियों मैं 11 कंट्रियों से 12 फ्लाइट का शेडूल दिया गया है 21 मही को तो चलिए अपन एके करके मैं बताता हूं आपको जो फ्लाइट निगलेगी ओमान की राजदनी है वो दिल्ली पहुंचेगी दिल्ली का शेडूल इसमें दिया गया है आगे हम बात करते हैं साथियों दोहा कतर से नेक्स्ट फ्लाइट है जो पहुंचेगी साथियों केरला कोची जी हैं साथियों केरला कोची पहुंचेगी नेक्स्ट फ्लाइट आप बात करते हैं च्यार नंबर की इसमें है साथियो जकारता इंडोनेशिया जकारता राजदनी है इंडोनेशिया की ये फ्लाइट साथियो गुजरात एमदावाद स्टेड में लेंड करेगी है वाइडे पे नेक्स्ट फ्लाइट की बात करें साथियो मलेशिया कोलवलूम पर से एक फ्लाइट निकलेगी जो यूपी लखनाव पहुचेगी आगे साथियो फिर एक फ्लाइट है मलेशिया पंजाब लखनाव अमरसर तीन ओप्सन दे रखे हैं अब हो सकता है बुकिंग के अधार पे होगा पंजाब है लखनाव अमरसर है अब इन में पंजाब अमरसर आ गया और लखनाव दोनों में से एक जगए ज़रूर फ्लाइट पहुचेगी मलेशिया की दो फ्लाइट हैं 21 मही की डेट की में बात कर रहा हूँ पहुचेगी दिल्ली 21 मही की डेट में नवे नमबर पहुचेगी दिल्ली 21 मही की डेट में आगे 10 नमबर पहें साथियो यूकी की दूसरी फ्लाइट ओर है जो राजस्तान, दिल्ली, जेपूर, हमारे राजस्तान पहुंचेगी साथियो, साइद दिल्ली और जेपूर का दो उप्सन इसमें दे रखा है, अब कैसे है यह नहीं पता मुझे, लेकिन UK की सेकंड फ्लाइट है जो राजस्तान जेपूर पहुंच सकती है, गैरा नमबर प पहुंचेगी राजस्तान बाकी कोई शेडूल नहीं है, तो साथियो इतनी फ्लाइटे हैं मैंने आपको बता दी 11 कंट्रीज की 12 फ्लाइटे हैं 21 मेह की डेट में 21 मेह में जितनी फ्लाइटे मैंने सेटूल बता दी आप नेक्स्ट बात करेंगे 12-22 मेह से रिलेटेड तो वीडियो पूरा देखने के साथ चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाके रखें ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए जय हिंद वन्दमातर